दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel haryana_kunji पर। दोस्तों, हरियाणा जीके के थ्योरी क्लास का हम एक महत्वपूर्ण टॉपिक आपके साथ लेकर आए हैं। इस टॉपिक में हम दोस्तों डिस्कस करेंगे हरियाणा का जो गठन हुआ था, उसके दौरान जो हरियाणा के लोगों ने संघर्ष किया था, उसकी फुल डिटेल से हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। करते हैं दोस्तों स्टार्ट अपने टॉपिक को। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि हरियाणा का जो गठन हुआ था वो 1 नवंबर 1966 को हुआ था, ये हम सबको पता है। लेकिन दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद के इतिहास से, जो हरियाणा ने संघर्ष किए थे उनके बारे में डिटेल। दोस्तों बात करते हैं हरियाणा पंजाब के अधीन कब आया था। दोस्तों जो हरियाणा है पंजाब के अधीन आया था फरवरी अठारह सौ अट्ठावन के अंदर। फरवरी अठारह सौ अट्ठावन के बाद में हरियाणा पंजाब के अधीन क्यों किया गया दोस्तों, ये भी इम्पोर्टेंट है। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन के अंदर हरियाणा या पूरे भारत के अंदर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है। उस क्रांति के अंदर जो हरियाणा के लोगों ने बढ़ चढ़ कर भाग लिया था, ठीक है दोस्तों, इसी वजह से लोग जो अंग्रेज़ थे वो भयभीत हो चुके थे कि फ्यूचर में दोबारा से हरियाणा के लोग इस तरह की क्रांति न कर पाए। उस टाइम पे दोस्तों तो अंग्रेज़ों ने अपने विचार विमर्श करके हरियाणा को जो है फरवरी अठारह सौ अट्ठावन में पंजाब के अंडर में कर दिया था। अब बात करते दोस्तों इसके थोड़े पीछे की बात की। अब बात करते दोस्तों अठारह सौ तैंतीस के अंदर। अठारह सौ तैंतीस के अंदर है दोस्तों जो हरियाणा है वो उत्तर पश्चिमी प्रांत यूपी के अधीन आता था। और दोस्तों और जो यूपी के कानपुर जनपद होती थी दोस्तों, और जिसका शासन जो होता था वो होता था दोस्तों आगरा से अंदर। तो दोस्तों अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि अठारह सौ अट्ठावन की क्रांति से पहले हरियाणा के जो अंदर है जो शासन का जो केंद्र था वो कहाँ से कंट्रोल होता था, तो दोस्तों आपका आंसर आना चाहिए आगरा से। या आपसे दूसरे से पूछा जाए कि अठारह सौ अट्ठावन की क्रांति अठारह सौ अट्ठावन से पहले हरियाणा किसका हिस्सा था, तो दोस्तों आएगा उत्तर प्रदेश के कानपुर जनपद का। दोस्तों ये जो क्वेश्चन मैंने वन लाइनर बनाए हैं आपके लिए, इससे एक तो आपकी पूरी थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी और आपका पूरा जो चैप्टर है वो भी कंप्लीट हो जाएगा और आपको कुछ ज़्यादा ही सीखने को मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों फरवरी अठारह सौ अट्ठावन की। फरवरी अठारह सौ अट्ठावन में हरियाणा पंजाब के अंडर में आ जाता है। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान में जो भारत के जो प्रथम वायसराय बने थे वो कौन से बने थे, लॉर्ड कैनिंग। ठीक है दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग थे। तो दोस्तों लॉर्ड कैनिंग ने ही 1860 के अंदर दोस्तों अंबाला के अंदर एक जनता का द्वार लगाया था और वहाँ पर जनता के द्वार में हरियाणा के लोगों को आमंत्रित किया था अपनी समस्याओं को लेकर आने के लिए।
अब चलते हैं हम दोस्तों 1860 के अंदर। 1860 के अंदर दोस्तों लॉर्ड कैनिंग ने ही अंबाला में है डाक सेवा की शुरुआत की थी। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछा जा चुका ऑलरेडी कि हरियाणा के अंदर जो है डाक सेवा की शुरुआत कब हुई थी और कहाँ से हुई थी। तो दोस्तों 1860 के अंदर हुई थी और अंबाला के अंदर हुई थी। अब बात करते हैं दोस्तों 1860 से 1907 तक की। तो हरियाणा के अंदर दोस्तों इस टाइम पर जो हरियाणा की जो मांग के लिए कोई प्रश्न नहीं उठा था। अब बात उठती है दोस्तों 1907 के अंदर। 1907 के अंदर दोस्तों लाला लाजपत राय ने हरियाणा को पंजाब से अलग करने के लिए विचार विमर्श किया था और यह एक मात्र औपचारिक मांग थी, यह कोई व्यक्तिगत, सिर्फ व्यक्तिगत मांग थी, न कि सार्वजनिक रूप से मांग की थी। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं 1920 के अंदर दोस्तों। 1920 के अंदर दोस्तों मुस्लिम लीग ने जो है दिल्ली के जो उपायुक्त थे उस टाइम पे वो थे जेपी थॉमसन। जो जेपी थॉमसन को दोस्तों आगरा, मेरठ और अंबाला को दिल्ली के अंदर शामिल करने की मांग की थी। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ऑफिशियल डाटा दोस्तों, कोई इसमें एरर नहीं मिलेगा आपको। 1920 के अंदर सबसे पहले मुस्लिम लीग ने ऑफिशियल मांग की थी। उन्होंने सिर्फ ये कहा था कि जो आगरा है, मेरठ है और अंबाला है, इसको दिल्ली के अंडर में कर दिया जाए। उन्होंने न तो हरियाणा की बात की थी, उन्होंने सिर्फ मात्र इन एरिया की बात की थी उसको दिल्ली के अंदर शामिल करने की। उस टाइम पे दिल्ली के जो उपायुक्त थे वो कौन से दोस्तों, जेपी थॉमसन। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे पास 1923 को। 1923 में दोस्तों जो सत्यानंद जी है, जो सत्यानंद जी ने जो मांग की थी, इन्होंने क्या कहा था दोस्तों, जो लाहौर के अंदर जो लाहौर के अंदर दोस्तों इन्होंने हरियाणा को पंजाब से अलग करने के लिए विचार विमर्श किया था और इन्होंने यह भी विचार विमर्श किया कि क्यों न जो राजधानी है हरियाणा की उसको दिल्ली बना दिया जाए। ये भी सिर्फ दोस्तों विचार विमर्श था, ना कोई मांग थी, सिर्फ औपचारिक रूप से विचार विमर्श था। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक दोस्तों किसी ने भी ने भी अब तक ऑफिशियल रूप से आगे आकर हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग नहीं की थी, सिर्फ विचार विमर्श किया था। अब बात करते हैं दोस्तों 1925 और 26 की। पहली बार जो है पीरजादा मोहम्मद हुसैन, उन्होंने हरियाणा को पंजाब से अलग करने की सबसे पहले मांग की थी। कौन थे दोस्तों ये पीरजादा मोहम्मद हुसैन? <clears throat> जो पीरजादा मोहम्मद हुसैन है दोस्तों, ये है दोस्तों स्वागत समिति के अध्यक्ष। जो स्वागत समिति के अध्यक्ष थे पीरजादा मोहम्मद हुसैन, उन्होंने दोस्तों सबसे पहले हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग की थी। और दोस्तों कहाँ पे की थी? तो दोस्तों बात करते हैं, अखिल भारतीय मुस्लिम सम्मेलन हुआ था दिल्ली के अंदर, उसमें दोस्तों पीरजादा मोहम्मद हुसैन ने सबसे पहले हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग की थी। कई बार अच्छे इससे क्वेश्चन पूछ चुकी है दोस्तों।
ये सबसे पहले ऑफिशियल मांग थी और दोस्तों इस मांग का रिजल्ट क्या रहा दोस्तों, वो रहा दोस्तों फेल, क्योंकि इसके बेस पर ना तो हरियाणा का कोई पुनर्गठन किया गया, ना पंजाब का पुनर्गठन किया गया, ना ही हरियाणा को दिल्ली के अंडर में या दिल्ली से अलग किया गया, ना ही राजधानी बनाई गया। अब बात करते हैं दोस्तों 1928 की। 1928 में दोस्तों जो दिल्ली के अंदर जो है महात्मा गांधी आते हैं और उसी टाइम पे दिल्ली के अंदर दोस्तों हमारे हरियाणा के कुछ नेता, उनमें से श्री राम शर्मा, नेकीराम शर्मा, लाला देशबंधु गुप्त ने हरियाणा को दिल्ली में विचार मिलाए जाने की विचार विमर्श किया था महात्मा गांधी से। तो दोस्तों सबसे पहले जो वो महात्मा गांधी से विचार विमर्श किया था वो किसने किया था दोस्तों? श्री राम शर्मा, नेकीराम शर्मा, लाला देशबंधु गुप्त ने। कब किया था दोस्तों? 1928 के अंदर। अब दोस्तों इसका रिजल्ट, जो गांधी से बात करने का रिजल्ट आपको आगे मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस की। उन्नीस सौ उनतीस के अंदर दोस्तों आगरा के अंदर जाट महासम्मेलन होता है। जाट महासम्मेलन में दोस्तों जो हरियाणा के किसान नेता थे वो थे चौधरी छोटूराम। छोटूराम दोस्तों वहाँ पे पहुँच जाते हैं और मांग करते हैं हरियाणा को पंजाब से अलग करने की। दोस्तों पूछा जाए कि चौधरी छोटूराम ने हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग कब की थी? वो की थी दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस के अंदर। कहाँ की थी दोस्तों? आगरा के अंदर की थी। किस सम्मेलन में की थी दोस्तों? जाट महासम्मेलन में की थी। आगे चलते हैं दोस्तों हम। अब बात करते हैं दोस्तों 1931 की। जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा कि जो भारत, जो इंग्लैंड में तीन गोलमेज सम्मेलन हुए थे 1930, 1931 और दोस्तों एकमात्र व्यक्ति जो इन तीनों गोलमेजों में, गोलमेज सम्मेलन में शामिल हुए थे वो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। महात्मा गांधी दोस्तों एकमात्र महासम्मे जो गोलमेज सम्मेलन था उसमें शामिल हुए थे, वो था दोस्तों दूसरा गोलमेज सम्मेलन। दूसरे गोलमेज सम्मेलन का हुआ था दोस्तों 1931 के अंदर। और दोस्तों महात्मा गांधी इसके अंदर जो भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं और वहाँ पे जाते हैं। और दोस्तों तो दोस्तों 1931 में महात्मा गांधी दूसरे गोलमेज सम्मेलन में लंदन जाते हैं। और दोस्तों वहाँ पे जो है पंजाब के वित्त कमिश्नर थे उस टाइम पे जोफ्री कार्बेट। जोफ्री कार्बेट ने दोस्तों गांधी से बात की। किस बारे में की दोस्तों? उन्होंने बात की कि क्यों न हरियाणा को पंजाब से अलग कर दिया जाए। इस प्रस्ताव पर दोस्तों गांधी जी भी थोड़े सहमत दिखे थे, क्योंकि इससे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 1928 के अंदर ही नेकीराम शर्मा, श्री राम शर्मा और लाला देशबंधु गुप्त ने इस बात का जिक्र ऑलरेडी महात्मा गांधी से दिल्ली में कर चुके थे।
ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं हम दोस्तों 1932 की। 1932 में दोस्तों पानीपत के एक क्रांतिकारी नेता होते हैं, वो है दोस्तों हमारे दीनबंधु गुप्त। दीनबंधु गुप्त ने दोस्तों एक समाचार पत्र निकाला था जिसका नाम है तेज दोस्तों, जिसके माध्यम से उसने हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग की थी। दोस्तों अब तक मैंने आपको बताया कि कैसे अब तक 1907 में सबसे पहले, इसके बाद में दोस्तों जैसे 1920 में मुस्लिम लीग ने, 1923 में दोस्तों सत्यानंद ने, 1926 में दोस्तों हमारे पास पीरजादा मोहम्मद हुसैन ने, 1928 में दोस्तों श्री राम शर्मा, नेकीराम शर्मा, लाला देशबंधु गुप्त ने गांधी से मुलाकात की थी और उन्नीस सौ उनतीस में दोस्तों आगरा का महासम्मेलन होता है, जिसमें चौधरी छोटूराम ने हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग की थी। अब बात करते हैं दोस्तों 1931 में। उन्नीस सौ इकतीस में दोस्तों होता दूसरा गोलमेज सम्मेलन, जहां पे पंजाब के वित्त कमिश्नर जोफ्री कार्बेट पंजाब से हरियाणा को अलग करने की करते हैं मांग का प्रस्ताव। तो अब करते बात 1932 की। 1932 के दोस्तों पानीपत के क्रांतिकारी नेता दीनबंधु गुप्त के द्वारा आवाज़ उठाई जाती है। उन्होंने एक तेज नामक समाचार पत्र भी निकाला था। अब तक दोस्तों हम 1932 तक बात कर चुके हैं। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं हम उन्नीस सौ सैंतीस की। उन्नीस सौ सैंतीस में दोस्तों क्या होता है कि जैसा कि आपको पता है कि पंजाब जो विधानसभा इलेक्शन होते हैं दोस्तों, उसमें जो है पंजाब विधानसभा के जो पार्टी थी यूनिस्ट पार्टी को संपूर्ण बहुमत मिल जाता है और पंजाब के अंदर दोस्तों उनकी बनती है सरकार। जैसे ही दोस्तों सरकार बनती है तो आपको पूछा जा सकता है कि उनके पहले प्रधान कौन थे। वो थे दोस्तों हमारे पास सिकंदर हयात खां। सिकंदर हयात खां जो थे यूनिस्ट पार्टी के प्रथम प्रधान थे। अगर बात की जाए दोस्तों दूसरे प्रधान की, और दूसरे प्रधान थे दोस्तों सिकंदर हयात खां। दोस्तों पहले थे हमारे पास सिकंदर हयात खां और दूसरे थे दोस्तों मलिक खिजार हयात तिवाना। दोनों इंपॉर्टेंट है दोस्तों। रिसेंटली ही हरियाणा ने एक क्वेश्चन पूछा था कि उन्नीस सौ सैंतीस में हुए पंजाब विधानसभा चुनाव में यूनिस्ट पार्टी के अध्यक्ष या प्रधान कौन थे, तो दोस्तों आएगा उसका आंसर सिकंदर हयात खां। अगर उससे पूछा जाए कि दूसरे प्रधान कौन थे, तो दोस्तों थे मलिक खिजार हयात तिवाना। तो दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों हम उन्नीस सौ उनतालीस की। जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि उन्नीस सौ उनतालीस के अंदर जो है द्वितीय युद्ध विश्व युद्ध स्टार्ट हो जाता है। इधर उन्होंने जो भारत को है इस युद्ध में शामिल होने की मांग करते हैं। तो दोस्तों हरियाणा के अंदर भी जो है आंदोलन की जो मांग है वो तीव्र गति से नहीं हो पाई। और इस दौरान दोस्तों हरियाणा के अंदर चलते हैं प्रजामंडल आंदोलन, जैसे दोस्तों हीरा सिंह चेनारिया, फूल सिंह, ये दोस्तों इन्होंने प्रजामंडल आंदोलन चलाते थे हरियाणा में। उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे दोस्तों बाद में, लेकिन अभी हरियाणा की जो मांग है उसी के बारे में हम टॉपिक से अलग न जाते हुए उसी को बात करते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ छियालीस की। दोस्तों उन्नीस सौ छियालीस के अंदर जो पट्टामी सीतारमैया थे, उन्होंने जो देशबंधु गुप्त की जो बात है जो उन्होंने रखी थी 1932 के अंदर हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग का उन्होंने किया था खुला समर्थन। कब किया था दोस्तों? उन्नीस सौ छियालीस में किया था दोस्तों। किसने किया था दोस्तों? पट्टामी सीतारमैया ने किया था दोस्तों। कहाँ किया था दोस्तों? अखिल भारतीय दिल्ली में। अखिल भारतीय कांग्रेस की जो सम्मेलन होता दिल्ली के अंदर, उसमें जो पट्टामी सीतारमैया थे उन्होंने देशबंधु गुप्त की बात का जो है खुला समर्थन करते हैं। अब दोस्तों जैसा कि हमें पता है कि हमारा देश 15 अगस्त उन्नीस सौ उनतालीस को होता है आज़ाद, और उसके दोस्तों पंजाब के जो पहले सीएम बनते हैं वो बनते हैं गोपीचंद भार्गव। ठीक है दोस्तों, गोपीचंद भार्गव बनते हैं दोस्तों पहले सीएम। अब बात करते हैं दोस्तों 1948 के अंदर। दोस्तों जैस जब भारत को आज़ाद हुआ था तब हरियाणा के लोगों को अंदेशा था कि कहीं हरियाणा और पंजाब अलग हो जाए तो हरियाणा का गठन हो जाएगा, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब भारत आज़ाद हुआ तो जैसा कि आपको पता है कि हिंदुस्तान और जो हरि, हरि भारत और पाकिस्तान का विभाजन होता है और उस दौरान होते हैं सांप्रदायिक दंगे, और दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता है और हरियाणा का गठन नहीं हो पाता है। <clears throat> अब बात करते हैं दोस्तों 1948 की। 1948 में दोस्तों पहली बार जो है धर आयोग का गठन होता है। धर आयोग का गठन क्यों होता है दोस्तों? वो गठन इसलिए होता है कि क्या राज्यों का पुनर्गठन किया जा सकता है भाषा के आधार पर या नहीं। तो दोस्तों धर आयोग का गठन होता है, इसके अंदर चार सदस्य होते हैं। ठीक है दोस्तों, और ये भाषा पुनर्गठन के लिए जो आयोग बना था वो सबसे पहला आयोग था। इसके बाद में दोस्तों दूसरा आयोग बनता है जेवीपी आयोग। ये भी दोस्तों बनता है उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर। जेवीपी आयोग में कौन थे दोस्तों? जवाहरलाल नेहरू, दोस्तों पट्टामी सीतारमैया और वल्लभ भाई पटेल, ये तीनों थे दोस्तों। इन्होंने भी जो है भाषा के आधार पर जो पुनर्गठन की मांग थी उसको ठुकरा दिया था और धर आयोग ने भी ठुकरा दिया था। तो दोस्तों कैसे होता है अब? अब दोस्तों बात करते हैं हम 1948 की। दोस्तों 1948 के अंदर जो पंजाब के हैं ताराचंद जी, ताराचंद जी ने का एक समाचार पत्र था अजीत, उसके माध्यम से इन्होंने पंजाबी सूबे का जो सबसे पहले जहाँ मांग की और उसका पंजाबी सूबे का प्रयोग सबसे पहले किया। अब तक दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस तक सिर्फ और सिर्फ हरियाणा के लोगों ने ही हरियाणा की मांग को ऊपर उठाया था, लेकिन पहली बार किसी पंजाबी नेता ने, जो ताराचंद जी ने अजीत नामक समाचार पत्र से पंजाबी सूबे का प्रयोग किया था। और अब दोस्तों जो अलग होने की जो आग है वो दोनों तरफ भड़क चुकी थी, क्योंकि दोस्तों हरियाणा के भी महत्वपूर्ण नेता थे, वो भी इस मांग को कर रहे थे, उधर पंजाब के भी करने लग गए। अब चलते हैं हम दोस्तों आगे। अब दोस्तों बात करते हैं हम उन्नीस सौ उनचास की। उन्नीस सौ उनचास के अंदर दोस्तों भीमसेन सच्चर का फार्मूला लागू होता है। वो कब लागू होता है दोस्तों? वो लागू होता है हमारे पास एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को। एक अक्टूबर उनचास को जैसे ही भीमसेन सच्चर फार्मूला लागू होता है तो उन्होंने क्या किया दोस्तों, एक हिंदी क्षेत्र बना देते हैं, एक पंजाबी क्षेत्र बना देते हैं। अब उसने हिंदी क्षेत्र में कौन कौन शामिल किए दोस्तों? वो किया रोहतक, गुरुग्राम, करनाल, कांगड़ा, जगाधरी, हिसार, अंबाला, कोहिस्तान, शिमला, नारायणगढ़। ये थे दोस्तों जो इन्होंने हिंदी भाषा क्षेत्र में शामिल किए थे और बाकी का क्षेत्र था तो दोस्तों पंजाबी क्षेत्र था। क्या था दोस्तों ये भीमसेन सच्चर का फार्मूला? इसमें कहा गया था दोस्तों कि कॉलेज तक जो है हिंदी भाषा क्षेत्र की जो मुख्य भाषा रहेगी वो हिंदी रहेगी और पंजाबी भाषा क्षेत्र की रहेगी पंजाबी। लेकिन दोस्तों इससे जो हरियाणा के लोग काफ़ी खुश नहीं दिखाई दिए और दोस्तों इस बात को, इस बात से सहमत नहीं हो पाए, तो दोस्तों ये हो जाता है कैंसिल। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं उन्नीस सौ बावन में। उन्नीस सौ बावन में दोस्तों आपको पता ही होगा पहले चुनाव होते हैं और जैसे ही चुनाव होते दोस्तों हरियाणा क्षेत्र से जो है अड़तीस विधायक बनते हैं, जिनमें से देवीलाल प्रमुख थे और देवीलाल ने चरण सिंह के साथ मिलकर 125 विधायकों को एक पत्र पर साइन करवाए और उस टाइम के गृह मंत्री जीबी पंत को अपना ज्ञापन सौंपा था। किस बारे में? हरियाणा को पंजाब से अलग करने के बारे में। कब सौंपा था दोस्तों? उन्नीस सौ बावन के अंदर। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों हम उन्नीस सौ तिरपन में। अब बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ तिरपन की। दिसंबर उनतीस उन्नीस सौ तिरपन को दोस्तों फजल अली आयोग का होता है गठन। और ये गठन क्यों होता है दोस्तों? ये गठन होता है दोस्तों भाषा व संस्कृति के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन करने के लिए। दोस्तों जब ये गठन होता है तब दोस्तों इन्होंने जो है भाषा के आधार पर भी गठन होने की मांग को मान ही रहे थे। तो दोस्तों क्या होता है कि जो भाषा फजल अली आयोग है इसके तीन सदस्य होते हैं दोस्तों। एक थे दोस्तों हमारे पास पंडित कुंजरू, दूसरे थे दोस्तों के एम पानिकर, तीसरे थे दोस्तों फजल अली। फजल अली दोस्तों इस आयोग के अध्यक्ष थे। दोस्तों जैसे इसका गठन होता है वो तो दोस्तों जो मद्रास के एक किसान थे वो थे हमारे पास श्री मल्लू, श्री मल्लू पट्टू, वो दोस्तों करते हैं आमरण अनशन। आमरण अनशन के दोस्तों साठवें दिन हो जाती है उनकी मृत्यु। और दोस्तों तब जवाहरलाल नेहरू ने पहली बार यह मांग को स्वीकार किया कि मद्रास क्षेत्र से हैदराबाद का या आंध्र प्रदेश का गठन किया जाएगा। तब दोस्तों हरियाणा के लोगों को भी इस चीज़ का पहचान अंदेशा हो गया कि क्यों ना हम भी ऐसा ही कुछ काम करें कि हर हमारा हरियाणा भी पंजाब से अलग हो जाए। दोस्तों जब फजल अली आयोग आता है 1955 में रोहतक पहली बार, तो दोस्तों हरियाणा में कांग्रेस ने इनका घोर विरोध किया और दोस्तों विरोध होने के बाद में इन्होंने अपनी जो सिफारिश थी उन्होंने कुछ मानी थी, जैसे जींद महेंद्रगढ़ को हरियाणा के क्षेत्र में शामिल करने की सिफारिश थी वो मांग मान ली गई थी। ठीक है दोस्तों, लेकिन फजल अली आयोग ने भी हरियाणा को भाषा के आधार पर पंजाब से अलग नहीं करने की सिफारिश की थी। इन्होंने ये नहीं कहा कि हरियाणा को पंजाब से अलग किया जाए, नहीं, इन्होंने कहा कि इसके अंदर दो क्षेत्र बना सकते हैं, एक हिंदी क्षेत्र, एक पंजाबी क्षेत्र, और दोस्तों उनके अपने अपने जो है प्रमुख होंगे। ठीक है दोस्तों, हिंदी क्षेत्र का हिंदी प्रमुख और हिंदी पंजाबी क्षेत्र का पंजाबी प्रमुख, और वे दोस्तों आपस में डिस्कस करके ही आगे की गवर्नमेंट चला सकते हैं। इन्होंने भी दोस्तों हरियाणा का पुनर्गठन करने की मांग को अस्वीकार कर दिया। अब बात करते हैं दोस्तों 24 जुलाई 1956 की फजल अली आयोग की। उन्होंने दोस्तों जैसा कि मैंने अभी बताया कि उन्होंने पंजाब जो पुनर्गठन था उसको मना कर दिया था। तो दोस्तों उन्होंने किया है दोस्तों सातवां संविधान संशोधन के तहत दोस्तों लगाया क्षेत्रीय फार्मूला। क्या था दोस्तों सातवां क्षेत्रीय जो संविधान संशोधन? पहले क्या था दोस्तों, भारत के अंदर जो राज्य थे और तो कमिश्नरी थी, संघ शासित प्रदेश थे, दोस्तों चार भागों में बांट बांटा करते थे। लेकिन दोस्तों सातवें संविधान संशोधन के बाद में दो, दोस्तों चौदह राज्य व छः केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए थे। तो दोस्तों पंजाब के अंदर क्या किया था उन्होंने, क्षेत्रीय फार्मूला लगाया था। उस क्षेत्रीय फार्मूला में दोस्तों एक बनाया था उन्होंने हिंदी भाषा क्षेत्र, दूसरा बनाया था दोस्तों पंजाबी भाषा क्षेत्र। ठीक है दोस्तों, हिंदी भाषा क्षेत्र के जो अध्यक्ष थे वो थे दोस्तों बलवंत तायल। और दोस्तों इस क्षेत्र को बनाने के लिए उन्होंने की थी एक छह सदस्यीय समिति का गठन। ठीक है दोस्तों, अब तक शायद आपको अच्छी तरह से आ रहा होगा, क्योंकि जो मांग है, जो डेट है, ये आपको कन्फ्यूजन कर सकती है। आगे मैं लास्ट में एक बार आपको रिपीट, फिर से रिपीट करा दूंगा इसको। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन की। ठीक है दोस्तों, उन्नीस सौ सत्तावन में दोस्तों पंजाब के सीएम बनते हैं कौन? प्रताप सिंह कैरो। तो प्रताप सिंह कैरो ने दोस्तों सीएम बनते ही क्या किया कि फॉर्मूला जो बना था क्षेत्रीय फार्मूला, उसको मानने से कर दिया इनकार। अब दोस्तों जैसे क्षेत्रीय फार्मूला को मानने से इनकार कर दिया गया तो इसका जो विरोध है बहुत ज़्यादा संख्या में होता है हिसार और रोहतक के अंदर। ठीक है दोस्तों, हिसार और रोहतक में जो हरियाणा के लोगों ने इसका घोर विरोध किया और इसके अलावा कुछ पार्टी भी थी, उनमें से प्रमुख थी दोस्तों जनसंघ पार्टी और आर्य समाज। इन्होंने भी दोस्तों जो प्रताप सिंह कैरो का जो विरोध किया था। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं 1960 की। 1960 में दोस्तों तारा सिंह ने एक सिख राज्य के लिए जन आंदोलन स्टार्ट कर दिया था। ये वही तारा सिंह है दोस्तों जिन्होंने अपने समाचार पत्र अजीत में एक पंजाबी सूबे की पहली बार मांग की थी। अब दोस्तों इन्होंने मांग की है एक सिख राज्य की सबसे पहले, और उसके लिए दोस्तों सबसे पहले आंदोलन भी स्टार्ट कर दिया था। ठीक है दोस्तों, अब आते हैं दोस्तों हम उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर। उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर दोस्तों उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर दोस्तों जो अकाली दल के जो थे उपाध्यक्ष फतेह सिंह, फतेह सिंह ने दोस्तों आमरण अनशन स्टार्ट कर दिया। कब दोस्तों? उन्नीस सौ पैंसठ के अंदर। और दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छे नेता थे। और लेकिन दोस्तों होता क्या है कि उन्नीस सौ पैंसठ में जैसा आपको पता है कि भारत और पाकिस्तान का युद्ध हो जाता है, जिस वजह से दोस्तों इनको अपना आमरण अनशन करना पड़ता है कैंसिल। लेकिन दोस्तों जैसे ही भारत पाकिस्तान का युद्ध समाप्त होता है, वह फिर से अकाल तख्त के सामने 10 अगस्त उन्नीस सौ पैंसठ को फिर से अपना आमरण अनशन को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों अब की बार इन्होंने सीधा ही कह दिया था, या तो अब की बार पंजाब का पुनर्गठन होगा या फिर अब की बार मैं जान से मर जाऊंगा। तो दोस्तों ये दोस्तों कहीं ना कहीं भारत की गवर्नमेंट को उन्नीस सौ तिरपन के हादसे की याद दिला रहा था। और दोस्तों तो इससे हो गए भयभीत जो नेता थे। तो दोस्तों पहली बार जब ऐसी मांग होने लग जाए कि, कि कोई न कोई व्यक्ति किसी राज्य के लिए जान दे रहा है, तो दोस्तों तो सरकार ने क्या किया, इस चीज़ से भयभीत होकर तेईस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ को जो है गुलजारी लाल नंदा थे उस टाइम के गृह मंत्री से दोस्तों पंजाब पुनर्गठन बिल को तीसरी लोकसभा के अंदर हुक्म के सामने पेश किया। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है ये वाला, कि जो है पंजाब पुनर्गठन बिल को किसने पेश किया लोकसभा में, वो थे दोस्तों गृह मंत्री करते हैं, वो थे गुलजारीलाल नंदा। और उस टाइम पे दोस्तों किसके सामने प्रस्तुत किया, तो लोकसभा के अध्यक्ष कौन होते हैं दोस्तों, वो थे उस टाइम पे हुकुम सिंह, उसके सामने उन्होंने पेश किया। और कब किया दोस्तों, तेईस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ से मार्च उन्नीस सौ पैंसठ उन्नीस सौ छियासठ हो जाता है दोस्तों, लेकिन अब तक कोई भी हलचल नहीं थी पंजाब की अच्छी वैल्यू पूरे पंजाब के अंदर। और दोस्तों, और चौधरी देवीलाल थे दोस्तों, एक हरियाणा के बहुत फेमस नेता थे उस टाइम पे। जब दोस्तों दो फेमस नेता एक किसी राज्य के आपस में मिलते हैं तो कहीं ना कहीं सरकार को भी डर लगता है। तो दोस्तों जब ये दोनों नेता मिलते हैं तो और इन्होंने बात करते हैं पंजाब पुनर्गठन के बारे में। तो दोस्तों इसी से भयभीत होकर सरकार ने सबसे पहले 23 अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को जो है सीमा आयोग का गठन करते हैं। और दोस्तों इस सीमा आयोग में बनाया जाता है तो उसके होती है तीन सदस्य। कौन थे दोस्तों? J C Shah, S Dutt, M Philip. Important है दोस्तों, पहली बार जो है हरियाणा पंजाब का पुनर्गठन करने के लिए जो सीमा आयोग गठन किया गया था उसके तीन थे, J C Shah, S Dutt, M Philip. उनके अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? जे सी शाह। और ये जो सीमा आयोग है दोस्तों गठन कब किया गया था दोस्तों? तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को। तीन क्वेश्चन है दोस्तों, तीनों एच एस सी पूछ चुकी है कई बार। अब बात करते हैं दोस्तों, ये सीमा आयोग का गठन तो हो गया दोस्तों, अब ये अपनी सिफारिश करेंगे, रिपोर्ट डालेंगे। और वो रिपोर्ट कब देते हैं दोस्तों? वो रिपोर्ट देते हैं अपनी इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को दोस्तों जो सीमा आयोग है वो अपनी रिपोर्ट देता है। और क्या कहता है दोस्तों इस रिपोर्ट के अंदर? इस रिपोर्ट में कहता है कि जो है हरियाणा क्षेत्र के कुछ क्षेत्र और पंजाबी भाषा के कुछ क्षेत्र। तो दोस्तों इस बात से लिए चंडीगढ़ के बारे में इनकी होती है बहस। तो चंडीगढ़ है दोस्तों पहले था हरियाणा के अंदर में किए जाने की मांग हुई थी, लेकिन दोस्तों इस बात से सहमत नहीं दिखे कौन? एस दत्त। एस दत्त थे दोस्तों, वो हरियाणा को चंडीगढ़ देने की मांग से सहमत नहीं दिखे। और दोस्तों जैसा जब भी कोई समिति बनती है या सी आयोग बनता है तो दोस्तों उसमें सर्वसम्मति से ही निर्णय लिए जाते हैं। जब दोस्तों इनका एक सदस्य इनसे बात से नाराज़ हो जाता है कि चंडीगढ़ को हरियाणा को नहीं दिया जाना चाहिए, तो दोस्तों जो चंडीगढ़ का जो जो प्लान था वो हरियाणा को देने का वो हो जाता है कैंसिल। और दोस्तों फिर उन्होंने अपनी रिपोर्ट वो है सौंप देते हैं इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। जब दोस्तों जो इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंप देते हैं। तो दोस्तों हम बात करते हैं कि जो संसद के जो सदन होते हैं वो चलते हैं, तो जैसे स्टार्ट होते हैं तो अपनी रिपोर्ट देते हैं और वो स्टार्ट होता है दोस्तों 18 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को दोस्तों है पंजाब पुनर्गठन बिल है वो लोकसभा के अंदर भी पास हो जाता है। पूछा जा सकता है दोस्तों पंजाब पुनर्गठन बिल लोकसभा के अंदर कब पास हुआ था दोस्तों? 18 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को। ठीक है दोस्तों, अब चलते हैं हम दोस्तों आगे। 18 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को दोस्तों जब पंजाब पुनर्गठन बिल लोकसभा के अंदर पास हो जाता है तो दोस्तों इसके अंदर बात की गई थी आर्टिकल 21 के अंदर कि 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात हो गई थी। आर्टिकल 21 के अंदर दोस्तों हरियाणा को पंजाब से अलग करने की बात हो गई थी। हरियाणा का गठन कब होगा दोस्तों? 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। इसी रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया था दोस्तों हरियाणा और पंजाब की जो संयुक्त राजधानी है वो होगी चंडीगढ़। जो आर्टिकल 9 था दोस्तों उसके अंदर क्या कहा गया था कि जो हरियाणा के है जो लोकसभा के जो सदस्य है वो कितने होंगे। आर्टिकल 8 में दोस्तों चुनाव का तरीका के बारे में बताया गया था। आर्टिकल 7 के अंदर दोस्तों उस टाइम पे 11 राज्यसभा सदस्य थे, उनके बंटवारे की मांग के बारे में बताया गया था। उन्नीस सौ जो दोस्तों एक सौ पैंतीस तीन था दोस्तों आर्टिकल, उसके अंदर दोस्तों हरियाणा के अंदर कौन कौन से क्षेत्र शामिल होंगे इसके बारे में किया गया था दोस्तों डिस्कशन। ठीक है दोस्तों, एक नवंबर <clears throat> उन्नीस सौ छियासठ को दोस्तों हुकुम चंद की हुकुम सिंह की सिफारिश पर अठारहवां संविधान संशोधन होता है। ठीक है दोस्तों उन्नीस सौ छियासठ के अंदर। और दोस्तों हरियाणा का जो गठन होता है सत्रहवें राज्य के रूप में। ठीक है दोस्तों, इसी रिपोर्ट में दोस्तों कहा गया कि हरियाणा का जो एरिया रहेगा वो चौवालीस हज़ार दो सौ बारह रहेगा और जो प्रतिशत एरिया रहेगा पंजाब का वो रहेगा दोस्तों पंजाब पैंतीस पॉइंट अठारह प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, हरियाणा का एरिया। इसके अंदर दोस्तों सात जिले बनाए गए थे। पहली रिपोर्ट थी दोस्तों, शुरू में जब इन्होंने डिस्कस किया था तब हरियाणा के अंदर पांच जिलों को बनाने की मांग की थी, लेकिन दोस्तों अंतिम रिपोर्ट के अंदर इन्होंने सात जिलों को गठन की मांग की थी। सबसे बड़ा जिला दोस्तों हिसार था, इसका एरिया था दोस्तों तेरह हज़ार आठ सौ आठ सौ इक्यानवे है दोस्तों, ये तेरह हज़ार आठ सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर। दूसरा बड़ा था दोस्तों करनाल, करनाल का दोस्तों उन्यासी सौ चौंसठ वर्ग किलोमीटर। फिर दोस्तों गुरुग्राम था, फिर रोहतक थे, फिर अम्बाला था, महेंद्रगढ़ का था दोस्तों चौंतीस सौ चौहत्तर, जींद का था दोस्तों सताईस सौ बारह। दो सबसे बड़े और दो सबसे छोटे आपको ध्यान में रखने होंगे दोस्तों गठन के समय के।
जैसे ही हरियाणा का गठन होता है तो मुख्यमंत्री कौन बनते हैं दोस्तों? वो बनते हैं भगवत दयाल शर्मा जी। भगवत दयाल शर्मा बनते हैं मुख्यमंत्री। ध्यान रखना योग्य ये बात है दोस्तों, ये थे दोस्तों एक मनोनीत मुख्यमंत्री, ये निर्वाचित मुख्यमंत्री नहीं थे, ये ध्यान रखना आपको। इनका जो क्षेत्र पूछा जाए दोस्तों, ये थे झज्जर से। पहले राज्यपाल बनते दोस्तों धर्मवीर सिंह, और दोस्तों धर्मवीर सिंह ही उस टाइम पे पंजाब के राज्यपाल भी बने थे। हरियाणा और पंजाब के जो संयुक्त राज्यपाल बने थे हरियाणा पंजाब पुनर्गठन के बाद में, वो बने थे धर्मवीर सिंह। और दोस्तों सनो देवी है वो बनती है विधानसभा अध्यक्ष, वो बनती है दोस्तों 6 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को, जब पहली बार विधानसभा का जो स-, वो, पहली बार विधानसभा स्टार्ट होती है तो पहली आपको पता पहली बैठक के अंदर ही विधानसभा अध्यक्ष का चयन होता है। और दोस्तों विधानसभा अध्यक्ष चुनी जाती है सनो देवी। सनो देवी ही दोस्तों वह थी जो उन्नीस सौ छियासठ से पहले, जो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ से पहले जो पंजाब की जो विधान विधानसभा थी उसमें उपाध्यक्ष के तौर पर भी काम कर रही थी। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अब मैं दोस्तों आपको एक बार थोड़ी सी क्विक रिवीजन जल्दी से करवा देता हूँ शुरू से ही। तो सबसे पहले बात करते हैं हम हरियाणा पंजाब के अधीन कब आया था? वो आया था दोस्तों फरवरी अठारह सौ अट्ठावन के अंदर। ठीक है दोस्तों, 1860 के अंदर दो काम होते हैं दोस्तों। क्या क्या होता है दोस्तों? जनता द्वार लगता है लॉर्ड कैनिंग के द्वारा, दूसरा लगता है दोस्तों हमारे पास डाक सेवा की शुरुआत अम्बाला से होती है। पहली औपचारिक मांग की बात की जाए दोस्तों वो थी 1907 के अंदर। कौन करते दोस्तों? लाला लाजपत राय। ठीक है दोस्तों, 1920 के अंदर दोस्तों मुस्लिम लीग करती है दोस्तों मांग, थोड़ी सी वो भी औपचारिक मांग थी सिर्फ विचार विमर्श के लिए। 1923 में दोस्तों संत सत्यानंद भी औपचारिक मांग करते हैं। 1926 में दोस्तों <clears throat> बात करते हैं हम पीरजादा मोहम्मद हुसैन की। पहली मांग, पहली बार हरियाणा को पंजाब से अलग करने की ऑफिशियल मांग की थी पीरजादा मोहम्मद हुसैन ने, जो थे स्वागत समिति के अध्यक्ष। इसके अलावा बात की जाए दोस्तों उन्नीस सौ अट्ठाईस में, उन्नीस सौ अट्ठाईस में दोस्तों क्या होता है कि नेकीराम शर्मा, श्री राम शर्मा, लाला देशबंधु गुप्त गांधी से दिल्ली के अंदर मिलते हैं और हरियाणा को जो है दिल्ली के अधीन करने की मांग को करते हैं। उन्नीस सौ उनतीस के अंदर दोस्तों फिर होता जाट महासम्मेलन आगरा के अंदर, वहाँ पे जाट नेता जो थे चौधरी छोटूराम जी वो वहाँ पे पहुँचते हैं और हरियाणा को पंजाब से अलग करने की करते हैं मांग। अब बात करते हैं दोस्तों 1931 की, दूसरा गोलमेज सम्मेलन जहाँ पे पंजाब के वित्त गवर्नर जोफ्री कार्बेट गांधी से इस बारे में बात करते हैं। उन्नीस सौ बत्तीस के अंदर दोस्तों पानीपत के क्रांतिकारी नेता दीनबंधु गुप्त हरियाणा को पंजाब से अलग करने की मांग करते हैं समाचार पत्र के जरिए, वो था दोस्तों तेज। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं दोस्तों उन्नीस सौ सैंतीस में।
उन्नीस सौ सैंतीस में दोस्तों होते हैं इलेक्शन। इलेक्शन में दोस्तों यूनियनिस्ट पार्टी की बनती है सरकार। ठीक है दोस्तों, उसके प्रथम प्रधान पूछे जा सकते हैं, सिकंदर हयात खां थे, दूसरे थे मलिक खिजार हयात दीवाना। उन्नीस सौ छियालीस में दोस्तों पट्टाभी सीतारामैया जो है वो जो दीनबंधु गुप्त थी उनकी बात से कहते सहमत। उन्नीस सौ अड़तालीस में दोस्तों अजीत समाचार पत्र से ताराचंद जी ने मांग की थी पंजाबी सूबे की। अब बात करते हैं एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों लगता है सच्चर फार्मूला। ठीक है दोस्तों, तेईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को फजल अली आयोग का गठन होता है भाषा और संस्कृति के आधार पर पूरे भारत का पुनर्गठन करने के लिए। तो दोस्तों इन्होंने जो पंजाब को पुनर्गठन की मांग को अस्वीकार कर दिया। इन्होंने दोस्तों क्या कहा कि हरियाणा के अंदर, पंजाबी के अंदर एक हिंदी क्षेत्र बना दिया जाए, एक पंजाबी क्षेत्र बना दिया जाए। तो दोस्तों इनका होता विरोध कहाँ पे, रोहतक के अंदर। कौन करता दोस्तों, कांग्रेस पार्टी। ठीक है दोस्तों, कब आते दोस्तों ये रोहतक, 1955 के अंदर। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं हम आगे। उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर दोस्तों हिंदी भाषा क्षेत्र और पंजाबी भाषा क्षेत्र बना दिए जाते हैं पहले ही। तो दोस्तों पंजाब के सीएम बनते हैं प्रताप सिंह कैरो। ये क्षेत्रीय फार्मूले को करते हैं दरकिनार और ये मना कर देते हैं ऐसी कोई शर्तों को मानने से। और दोस्तों फिर होता फिर विद्रोह कहाँ पे होता है दोस्तों, हिसार और रोहतक के अंदर। और कौन विरोध करते हैं दोस्तों, आर्य समाज और जनसंघ पार्टी इसका विरोध करती है। दोस्तों उन्नीस सौ पचपन छप्पन के अंदर ही पूरे हरियाणा के अंदर हिंदी आंदोलन भी चला था, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब बात करते हैं दोस्तों 1960 की। 1960 के अंदर दोस्तों तारा सिंह जी, जी ने दोबारा से पंजाबी सूबे की मांग के लिए जन आंदोलन स्टार्ट कर दिया था। 1965 में दोस्तों फतेह सिंह जी अनशन स्टार्ट करते हैं, लेकिन भारत पाकिस्तान का युद्ध हो जाता है, जिस वजह से वो अनशन कैंसिल करना पड़ता है। फिर दोस्तों वो दोबारा से स्टार्ट करते हैं, वो कब करते हैं, 10 अगस्त 1965 को। अब की बार उन्होंने अपने खुद को जो जान से मरने की धमकी भी दे दी थी। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं 23 सितंबर 1965 को सबसे पहले जो गुलजारीलाल नंदा थे पंजाब के, जो, जो गृह मंत्री थे भारत के, उन्होंने पंजाब पुनर्गठन बिल जो लोकसभा के अंदर पेश किया था हुक्म हुक्म सिंह के सामने। ठीक है दोस्तों, 23 सितंबर को ये दोस्तों होता है काम 1965 को। अब बात करते हैं तेईस अप्रैल की। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को दोस्तों सीमा आयोग का गठन होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके तीन सदस्य होते हैं, एम फिलिप, जेसी शाह और एस दत्त। अध्यक्ष बनते हैं दोस्तों जेसी शाह। दोस्तों ये अपनी रिपोर्ट देते हैं जिनमें कांगड़ा और चंडीगढ़ को लेकर थोड़ा मतभेद होता है, जिससे वे हरियाणवी जो हरियाणा के क्षेत्र से उनको निकाल दिया जाता है, बाकी क्षेत्र वैसे के वैसे ही रहे। ये रिपोर्ट देते हैं दोस्तों अपनी इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को अपनी रिपोर्ट सौंप देते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर बात करते हैं रिपोर्ट सौंपने के बाद में जब लोकसभा का सदन चलता है, वो उन्होंने फिर 18 सितंबर उन्नीस सौ छियासठ को जो पंजाब पुनर्गठन बिल है वो लोकसभा के अंदर पास हो जाता है और आर्टिकल इक्कीस में एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा और पंजाब को अलग करने की मांग की बात की जाती है। एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को दोस्तों अठारहवें संविधान संशोधन के तहत हरियाणा का गठन है सत्रहवें राज्य के रूप में होता है, जिसका एरिया रहता है चौवालीस हज़ार दो सौ सात जिले में जाते हैं, इसमें हिसार सबसे बड़ा जिसका एरिया था तेरह हज़ार आठ सौ इक्यानवे, दूसरा था करनाल जिसका था उन्यासी सौ चौंसठ किलोमीटर वर्ग किलोमीटर। सबसे छोटे थे दोस्तों दो, महेंद्रगढ़ और जींद। जींद सबसे छोटा था जिसका एरिया था सताईस सौ बारह। और दोस्तों हरियाणा के जो पहले मनोनीत सीएम बनते हैं वो बनते हैं भगवत दयाल शर्मा। ठीक है दोस्तों, राज्यपाल दोनों बनते हैं पंजाब और हरियाणा के, वो बनते हैं धर्मवीर सिंह। और दोस्तों बात की जाए स्पीकर की, स्पीकर बनती है सोनो देवी, वो बनती है दोस्तों छः दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। आशा करता हूँ दोस्तों हरियाणा का जो गठन है आपको बड़े अच्छी तरह से समझ में आया होगा। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको हमारी क्लास पसंद आए तो हमारे चैनल को करना please like share and subscribe. धन्यवाद।